नमस्कार नचत्र जोतिसकेंद्र के काल चक्र कारिकम के भाग 11 में आप सभी का पुना स्वागत है आईए आचारेशी से पूछते हैं कि प्रायह महिलाओं में देखा गया है कि उनके सरीर के विभिन अंगों पे नीले या काले रंके चोट के निसान टाइप के धब्बे देखने को मिलते हैं इसका आध्यात्मिक और बाईज्यानिक कारण क्या है आचारेशी नम्मुराघवाय नमस्कार ब्रह्मा मुरारिष्ट पुरांतकारी भानों सचीव मुस्तो बुधस्चा गुरुष्य शुक्रह सनिराह के तवसर्वे ग्रहाश अंतिक राववन्तों इस संसार में ग्रह नक्षत्र अद्रिश्य शक्तियां वह प्रकृत में भिन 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 ब्यवस्थाओं के साथ मानव जीवन अपना बेटीद करता है तो आज हम आचा धन्जयक मरपांडे नचत जोतिश्कन देवरिया से काल चक्र भाग 11 में स्री मनोजी के साथ उपस्तित हुआ है आज हम एक विशेश विशेपश्चर से करने जा रहा है जो प्राया लगभग घरों में ऐसे इसे ती देखने को मिलती है तो क्या आपने कभी विचार किया है आपको सुनने और देखने को अक्सर मिलता होगा कि सुबह सो के उठने के बाद कई सारी मा बहनों के सरीर पर पैर पे जंगे पे हाथ पे या पीठ पे काले या नीले रंग के निशान दिखाई जेते है ऐसा क्यों होता है वह इसके होने का कारण क्या है इसके पीछे हम कभी न सोच पाते हैं न कभी समझने की गोशिश करते हैं परन्त यह एक बहुत ही गूर संकेत होता है शरीर का जिसके पढ़ने से यह निशान पढ़ने से हम शरीर में भिन भिन लोगों से उत्पन हो रहे रोगों से निजात पाने का मार्ग पा सकते हैं अगर जो किसी मावहं की शरीर पर ऐसे काले या निजदन के धबे पढ़ते हैं तो उनको सावधान वा सचेत हो जाना बहुत ही अवस्यक है कई बार देहात छित्रों में या सहर में किसा कोई सीमा नहीं है कि कहा होता है कहा नहीं होता है लोग द्वारा कहा जाता है कि या किसी भूद प्रेत द्वारा काट लिया गया है तो इसमें सत्यता कितनी है अध्यात्मिक द्रिष्ट कोण से यादि देखे हम तो जिन घरों में नाकारात्मक उर्जा का प्रभाव ज्यादा होता है उन घरों में अक्सर महिलाओं को माबहनों को इस पीड़ा से गुजरना पड़ता है सुबह उड़ते ही सरीज के अन्य भागों में काले नीडे निशान दिखने से उख जाते हैं और उस मानसिक पीड़ा में वह माबहन जीती रहती है हलाकि कई रों में उस अस्थान को टच करने पर दर्द भी होता है लेकिन कई माबहनों में उस अस्थान को असपर्स करने में कुछ दिक्कत महसूस नहीं होती है तो आधात्मिक द्रिष्टिकोन से यह नकारात्मक खुर्जा का एक संकेत है यदि किसी घर में नकारात्मक खुर्जा है और इस तरह के निशान सरी पक्सर पढ़ते हैं और वह एक संकेत होता है गंभीर बीमारी को लेके आने का जिस माबहन के पैर पे पीठ पे या दाहने या बाय बाह के कंधे के नीचे अक्सर काले नंग के निशान बढ़ते हैं उन्हें सावधान हो जाना चाहिए उन्हें आर्थाराइटिक्स सरीर के जोड़ों की बीमारी नस्तमंदी समस्या माइग्रेन की समस्या खून की कमी घबराहट जैसे समस्याओं का सामना करना पड़ता है क्योंकि जिस घर में नाकरात्म कूर्जा होती है उनका पहला प्रहार महिलाओं पही होता है और उसके होने से सरीर में मिन्डल की कमी होने लगती है हीमोग्लोबीन की कमी होने लगती है अज जब शरीर में मिन्डल की कमी होगी उससे बिटामिन सी और बिटामिन ए दोनों भटने लगते हैं जिसको डॉक्टर बलते हैं कि इसके अंदर मिन्डल और बिटामिन सी कमी है नाकरात्म कूर्जा शरीर को ओज को खिच लेता है कई बार इसका समाधान मेडिकल साइंस में नहीं हो पाया है डॉक्टर से मेनरल या विटामिन सी कमी करकर कैप्सूलिया इंजक्शन देते हैं पर उससे उसका कोई नियाद नहीं मिल पाता है लेकिन अध्यात्मिक दिश्टकों से या अध्यात्म में इस बिधा का कई सारा दिकत है यदि ऐसी समस्या किसी भी मावहन को होती है तो डॉक्टर के सास्ता किसी अनुहवी अध्यात्मिक ब्यक्ति से जरूर संपर्ख करें जिससे आप आलतू की दवायों खाने से बच जाएंगे शरीर का ओज बच जाएगा शरीर के अंदर हो रही पिल्या से आप इसलिए जिन घरों में भी जिन मावहनों को ऐसी इसीती पैदा हो रही है पैर पे पीठ पे या हाथ के कंधे के बाह पे दिखाए जेता है काले के निसांग तो हो जाए साउधान और इसका रूंठे निजार्थ आज के वीडियो में इतना ही अप्णा हम 28 तारीक के बाद हर हपते राशिफल लेकर एक हपते का एक बार उपस्तित होंगे जिसमें अपने दर्सकों को हर रभिवार को बताया जाएगा जिसे है engaging flour तक हम क्या कर सकते हैं किस काम से बज सकते हैं न वहार भरिष सकते हैं या तब तक आप इस चैनल को सस्क्राइब लाइक और शेर जरूर करें ताकि इसते आपके हमारी इस विचारों का काफी फैलाव जिससे लोग लभानुईत हो सकें आज इतना ही नमो रागवाय नमस्कार नमो रागवाय